दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel पर। अगर आप नए हैं, पहली बार जुड़े हैं, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और आगे बढ़ा दो, जिससे कि आप सभी को एक एक नोटिफिकेशन, एक एक भी वीडियो, इंपॉर्टेंट वीडियोस आप मिस ना कर पाएं। और साथ में लिंक डिस्क्रिप्शन में है टेलीग्राम का, तो आप टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ज्वाइन कर लें, जिससे कि आपको सभी इंफॉर्मेशन टाइमली प्रोवाइड होती रहे। तो चलो आज की बात शुरू करते हैं। पहला सवाल आपके सामने मैं रखता हूं, बड़ा सिंपल सवाल है। दो संपूरक कोण दो अनुपात तीन के अनुपात में है, कोण कितने डिग्री के हैं? दो संपूरक कोण हैं जो दो और तीन के अनुपात में हैं, कोण कितने डिग्री के हैं? Two complementary angles are in the ratio two is to three, what degree are the angles, ये आपको बताना है। तो मुझे उम्मीद है सवाल के जवाब बड़ी तेजी से आप देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और हाँ, वो अलग-अलग होंगी क्लासेस पूर्णिमा, डोंट वरी, ठीक है। तो यहां पर देखते हैं 33 degree, 57 degree, 66 degree, 114 degree, 72 degree, 108 degree या 36 डिग्री, 54 डिग्री। तो सिंपल सी बात है, मैंने आपको कल भी समझाया था इस तरह का सवाल और शायद आपको समझ में भी आया होगा कि वो सवाल क्या था। फिर भी आपको सवाल को फिर से एक बार रिमाइंड करा देता हूं। अगर हम संपूरक की बात करते हैं, हम सप्लीमेंट्री की बात करते हैं, अगर हम सप्लीमेंट्री की बात करते हैं तो दो कोणों का टोटल कितना होता है? A plus B is equal to one eighty होता है, ये आप सब जानते हैं। The sum of supplementary angles, two supplementary angles always be 180। तो उसने कहा ये दो और तीन के अनुपात में है, तो दो अनुपात तीन में कितना है? 180। तो इसको मैं देखूं तो टोटल कितना बन गया? पांच अनुपात किसके बराबर? 180 के बराबर। तो एक अनुपात का वैल्यू कितना हुआ? आपने कहा एक सौ अस्सी बटे पांच, छत्तीस। तो ये पहला वाला कोण 36 की गुणा कर दो, इस वाले में भी 36 की गुणा कर दो, तो 36 दूनी बहत्तर और 36 दिया 108। That is the right answer. है कहीं यहां पर जवाब? और आपने कहा डेली चार बजे दिया, it's daily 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 four P M. अब ये चार बजे होगी डेली। ओके, तो आपने क्या देखा? That is the option number C, बहत्तर degree and एक सौ आठ डिग्री। Is it clear? हाँ अभी भी, लेकिन नेक्स्ट टाइम कल से जो भी क्लास होंगी वो चार बजे होंगी। ओके, नो इश्यू। बात समझ में आ गई है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं? तो ये बहत्तर डिग्री आंसर कितना आसान था। एक और सवाल लेते हैं। दो वर्गों के परिमाप 40 सेंटीमीटर 24 सेंटीमीटर हैं। उस तीसरे वर्ग जिसका क्षेत्रफल इन दो वर्गों के क्षेत्रफल के अंतर के बराबर हो, उसका परिमाप क्या होगा? Question, I repeat my question.
The perimeter of the two squares is 40 centimeter and 24 centimeter. The third square whose area is equal to the difference of the areas of these two classes. The perimeter will be what? तो पेरीमीटर आपको बताना है। मुझे उम्मीद है कि पेरीमीटर में आप बहुत कुछ बताने वाले हैं। I think कि आप मुझे बहुत अच्छे से जवाब देने वाले हैं। तो जल्दी से क्या जवाब आता है आपका, let's see what will be, I am waiting for that. समझो, दो वर्ग हैं, स्क्वायर्स हैं, एक स्क्वायर ये रहा और आप सभी जानते हैं दोनों स्क्वायर अलग-अलग माप के हैं, क्योंकि पहले का परिमाप पेरीमीटर 4 मीटर, पेरीमीटर कितना है इसका 40 है, दूसरे वाले का पेरीमीटर 24 है। अगर मैं इसकी एक भुजा की बात करता हूं, इसकी एक भुजा, तो आप सभी जानते हैं 4a होती है किसी भी वर्ग की पेरीमीटर, तो 4a is equal to 40, तो ए इज इक्वल टू कितना हुआ, इसकी एक भुजा 10 की हो गई है भाई, इसकी एक भुजा कितने की हो गई, आपने कहा 24 में 4 का डिवाइड 6 की हो गई। बात समझ में आ रही है ना भाई, इसकी एक भुजा 10 सेंटीमीटर, इसकी एक भुजा 6 सेंटीमीटर। Is it clear? बहुत बढ़िया। अब क्या करें, अब आगे बढ़े। आपने क्या देखा, उसने बोला उस तीसरे वर्ग जिसका क्षेत्रफल, अब एक तीसरा वर्ग है जिसका क्षेत्रफल इन दोनों के क्षेत्रफल के अंतर के बराबर हो, तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा, आप कहेंगे सर ए स्क्वायर होता है, तो 10 का स्क्वायर कर दो, इसका तो हो गया 100, इसका करें, इसका होता है ए स्क्वायर, तो ये हो गया 6 का स्क्वायर, ये हो गया 36। उसने कहा इसका जो एरिया है ना इन दोनों का डिफरेंस है, तो बात 36 घटा दूं 100 में से तो कितना बचेगा, आपने कहा 64, 64 बचा ना, तो यानी इस वाले जो नया वाला आपने बनाया इसका एरिया 64 है, और एरिया तो क्या होता है ए स्क्वायर होता है, तो ए कितना हो गया, आपने कहा 64 का वर्गमूल that is 8, तो इसकी भुजा 8 सेंटीमीटर है, क्या है 8 सेंटीमीटर। तो जो नया आपके सामने आया है स्क्वायर उसकी एक भुजा कितनी, आपने कहा 8 सेंटीमीटर, और परिमाप कितना होता है 4 ए, चारों भुजाओं का टोटल 4 गुना 8 बराबर 32। तो right option is option number 2। आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? यस के नो, अगर समझ में आ रहा है तो यस लिख दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। सवाल बड़ा मजेदार था, थोड़ा सा घूमने वाला था, लेकिन था बड़ा आसान। बहुत बढ़िया। ये दोनों के लिए आपको बता दें, आप जितने भी टेट्स पढ़ रहे हैं, चाहे आप CTET पढ़ रहे हैं, यूपी टेट पढ़ रहे हैं, चाहे एमपी टेट पढ़ रहे हैं, महा टेट पढ़ रहे हैं, कोई भी टेट पढ़ रहे हैं, हर किसी टेट में मैथमेटिक्स के इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे ही मिलेंगे। ओके, वेरी नाइस। एक और सवाल आपको सबको समझ में आया, दैट्स ग्रेट, बहुत बढ़िया। एक और आपके लिए, एक आयताकार कारपेट का क्षेत्रफल 120 मीटर है तथा परिमाप 46 मीटर है, उसके विकर्ण की लंबाई बता दो क्या है। देखते हैं आपका जवाब क्या मिलता है। The area of a rectangular carpet is 120 meter and the perimeter is 46 meter. What will be the length of its diagonal? इसका मतलब क्या है, एक आयताकार, चलो जी बना लेते हैं, ये हमारी आयताकार कारपेट है। उसने कहा इसका एरिया आपको दिया है, एरिया, एरिया कितना है, आपने कहा 120 मीटर स्क्वायर, इसका परिमाप, इसका दिया है पेरीमीटर, वो कितना है? आपने कहा सर जी 46 मीटर। तो आपसे कहा गया इसकी डायगोनल, इसकी लेंथ बताओ ये क्या है। ठीक है, अब देखते हैं आपका सवाल क्या मिलता है। कोई बात नहीं है अनुपम, मैथ बिल्कुल नहीं आती है तो सीख जाएँगी। देखो कोई भी चीज हम बचपन से या जन्म से लेके नहीं आते हैं, सभी अभिमन्यु पैदा नहीं होते हैं, है ना, कि वो तो पहले से सीख के आए थे। आप सबको सीखने के लिए टाइम डेडिकेट करना पड़ता है, आपको चीजें समझनी पड़ती हैं, आपको टाइम डिवोट करना पड़ता है और अपने लिए उसको रिवीजन करना होता है। Then you can learn the mathematics. Okay, thank you Akshay. Okay, so आयताकार की हम बात कर रहे हैं तो आयताकार कारपेट का क्षेत्रफल 120 मीटर और परिमाप ही है। और अगर मैं आपसे बात करूं तो जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है? सपोज ये L है और ये B है, then what will be the area? It will be L into B is equal to what? It's 120. And perimeter is what? 2 into L plus B. It will be what? 46. So L plus B is equal to what? That is 46 upon 2, that is 23. So now you have two, you have two equations, that is L into B is 120 and next one is L plus B is equal to 23. Equation number 2. अब क्या हुआ, यहां पर दो चीज आपको समझ में आ गई। अब आयत के विकर्ण की बात हो रही है, ये क्या होता है? जो डायगोनल होता है वो क्या होता है? आप कहते हैं sir L square plus B square का वर्गमूल होता है, यही तो होता है। तो अगर मैं इन दोनों इक्वेशन को देखूं तो मैंने L plus B का होल स्क्वायर कर दिया, बात खत्म। ये क्या हुआ, अगर मैं L plus B का होल स्क्वायर करता हूं तो आपको क्या मिलेगा? आपने कहा L square B square plus two L B, यही तो मिलेगा। हाँ जी सही बात है ना, एकदम यही मिलेगा ना, कोई बात नहीं। ये मिला तो आपने क्या देखा, मैं व्हाइट कलर में करूंगा क्वेश्चन को। <clears throat> तो क्या करें भाई, L plus B तो आपको पता है 23 है, तो मैं इसको यहां कर देता हूं, L plus B 23 का whole square is equal to what, L square plus B square पता नहीं, पर इसका जरूर पता था, टू इंटू एल बी कितना हुआ, टू इंटू एल बी। ओ एक minute, wait minute, wait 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 minute, ये L plus B हमने गलत लिख दिया है क्योंकि ये था L plus B और L plus B तो 23 था, ठीक है फिर तो, और L into B two into one twenty, 240। तो अगर मैं चाहूं तो यहां से L square plus B square निकाल सकता हूं ना, ये क्या हो जाएगा 23 का स्क्वायर। अच्छा किस किस को पता है 23 का स्क्वायर, और यहां पर आंसर आने लगे हैं, बहुत बढ़िया। अरे वाह, आप तो बड़े कमाल के बच्चे हैं, मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब आप इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, बहुत बढ़िया। तो आपने मुझे बताया है कि सर 17 इसका आंसर होना चाहिए, देख लेते हैं आपका आंसर क्या है, लेट्स सी। तो आपने क्या काम किया, 23 का square is equal to 529, clear, minus 240 is equal to L square plus B square. अब क्या हुआ, अगर मैं इसमें 240 घटाऊं तो 9 में से 0 गए 9, 12 में से 4 गए 8, 3 में 4 में से 2 गए 2। तो अब मेरे सामने ये वैल्यू है, ये किसकी वैल्यू है? आपने कहा सर ये तो L square plus B square की वैल्यू है। अगर मैं दोनों तरफ का स्क्वायर रूट कर दूं तो it will become this, it will become this, और ये किसका स्क्वायर रूट है? 17 का। तो right option is 70। Clear, any problem? बहुत बढ़िया, दैट्स नाइस, वेरी गुड, बढ़िया, आपके लिए बहुत अच्छे तालियां, क्योंकि आप सब लोग बहुत अच्छे से आंसर दे रहे हैं, that is very good. Right answer समझ में आया, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? थोड़ा सा, थोड़ा सा आपको बस मैं अलग हो जाता हूं जिससे कि आपको एक एक चीज क्लियर हो जाए और आपको कॉन्सेप्ट भी क्लियर समझ में आए। बहुत बढ़िया जवाब। ओके, बढ़ते हैं एक और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अच्छा जवाब आप दे रहे हैं। एक और सवाल, क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, किसी समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई, समबाहु मींस बताऊंगा अभी, 413 सेंटीमीटर है, इसके परिवृत्त के क्षेत्रफल का इसके अंतःवृत्त के क्षेत्रफल से अनुपात क्या होगा? No problem. So question is, the height of an equilateral triangle is 413 centimeter. The area of its circumference will be proportional to the area of its innermost circle. So firstly, I would like to draw a diagram through which you can easily understand the concept. Okay, so are you ready? Okay, let's see what will the triangle. To triangle is equilateral, triangle is समबाहु, यानी जिसकी सारी भुजाएं बराबर हैं। तो मैंने एक डायग्राम ड्रॉ किया, ये रहा, आपकी सेवा में प्रस्तुत किया। ये एक समबाहु त्रिभुज है। अब इसकी हाइट आपको दी है ये वाली, इट्स एच, उसका वैल्यू कितना है 413। ओके, उसने कहा इसके परिवृत्त का क्षेत्र, अब परिवृत्त, व्हाट इज परिवृत्त? इसके परिवृत्त यानी ये जो इसके चारों तरफ मैं वृत्त बना दूं, जो इसके तीनों कोनों को टच करके जाए, ऐसे एक वृत्त मैंने बनाया का क्षेत्रफल, इसके अंतर्वृत्त के क्षेत्रफल। अब इसका अंतर्वृत्त क्या होगा, जो इसके अंदर वाली चीजों को छुए ऐसे करके, इसका, इन दोनों का रेशो आपको बताना है। तो देखते हैं आपका क्या आंसर मिलता है मुझे। ये चार, ऊंचाई 413 मुझे थोड़ा सा गलत लग रहा है, यहां कुछ और होना चाहिए था। 413 तो बहुत ज्यादा है। I think some part is missing, it may be, हाँ, क्योंकि सम पार्ट इज मिसिंग। ये 413 से नहीं होगा क्योंकि 413 तो बहुत ज्यादा है। एक मिनट रुक जाओ, इसको आगे बताता हूं क्योंकि 413 इसमें नहीं है। मैं एक बार चेक करता हूं क्वेश्चन को, मुझे डाउट लग रहा है कि 413 तो नहीं होना चाहिए। Let me explain next question, तब तक मैं टीम से चेक कराता हूं इस क्वेश्चन को एक बार दोबारा से, ठीक है ना। चलो क्वेश्चन है, एक घनाभ का आयतन एक घन के आयतन का दो गुना है। यदि घनाभ की विमाएं 9 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर और 4 सेंटीमीटर है। नहीं, आंसर तो उसका फोर इज टू वन ही आएगा जो पीछे वाला क्वेश्चन था, क्योंकि इनर मोस्ट सर्किल और आउटर मोस्ट सर्किल का जो फॉर्मूला है वो यही है। 413 में मैटर नहीं करता, लेकिन फिर भी मुझे एक बार उसको देखना था, या चार रूट तीन होगा वो, मुझे एक बार उसको चेक करना है, इसलिए मैं आपको नहीं बताता चाहता कि कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो। यदि घनाभ की विमाएं चार नौ सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर और छह सेंटीमीटर हैं, तो घन का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या है? क्वेश्चन बड़ा सिंपल है। That is the volume of a cuboid is twice the volume of a cube. If the dimension of the cuboid are 9 centimeter, 8 centimeter and 6 centimeter, then the entire surface area or total surface area of the cube is what? 72, 216, 3, 4, 432 and 108. Let's see what will be the right answer. Wait a minute. Okay. So what will be the right answer? Let's see. घनाभ मींस क्यूबॉइड। क्यूबॉइड ऐसा होता है जिसकी आमने सामने की जो फेसेस हैं, फलक हैं, वो बराबर होती हैं, बराबर होती है, यानी अप डाउन बराबर, लेफ्ट राइट बराबर एंड फ्रंट एंड बैक बराबर। उसका जो आयतन है एक घन के आयतन का दोगुना। अब ये घन है, समझ रहे हैं ना सवाल की, बस फीलिंग को समझ जाओ, क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। ये घन है उस जिसकी सारी भुजाएं बराबर होती हैं। उसने कहा यदि घनाभ की इसकी विमाएं दे दी है 9, 8 एंड 6, तो अगर मैं कहूं आपसे 9 8 6 आपके सामने लिखा है, तो इस घनाभ का वॉल्यूम क्या होगा? क्या आप वॉल्यूम बताएंगे? तो आप कहेंगे sir 9 multiply by 8 multiply by 6, क्योंकि एल बी एच होता है, है ना। तो 9 8 और 6 की आप गुणा कर देंगे तो नौ अट्ठे बहत्तर गुणा छह, छह दूनी बारह, छह सत्ते बयालीस और एक तैतालीस, चार सौ बत्तीस आपके सामने आ गया। यही तो होगा।
बात समझ में आ गई? छह दूनी बारह, छह सत्ते बयालीस, नौ अट्ठे बहत्तर, सही तो है। ओके, तो 432 जो है आपको मिला क्या, इस क्यूबॉइड का वॉल्यूम। उसने कहा घनाभ का आयतन एक घन के आयतन का दुगुना है, यानी ये डबल है इससे, देखते रहना। तो घन का संपूर्ण पृष्ठ क्या होगा, यानी ये जो आयतन आपके सामने लिखा है दैट इज डबल, यानी इसका तो आधा हो गया ना, 216। देखो समझो इस बात को, उसने बोला घनाभ का आयतन घन के आयतन का दुगना है, तो यानी ये जो वॉल्यूम है इसका, इससे डबल है। तो अगर ये 432 आपने कैलकुलेट किया है तो ये तो इसका आधा हो गया ना, 216। तो मीनिंग क्या हुआ, यानी इस क्यूब का जो वॉल्यूम है वो 216 है। तो आप क्या करेंगे, ए क्यूब होता है ना वॉल्यूम 216, तो A is equal to what, आपने 216 का क्यूब रूट निकाला जो 6 आता है, तो A is equal to 6। Clear, A का वैल्यू 6 है, इसकी एक भुजा 6 सेंटीमीटर, दिस इज 6 सेंटीमीटर। उसने बोला है तो संपूर्ण पृष्ठ क्या होता है, तो संपूर्ण पृष्ठ क्या होता है आप जानते सभी, संपूर्ण पृष्ठ होता है सिक्स ए स्क्वायर। क्यों होता है सिक्स ए स्क्वायर? क्योंकि घनाभ की सारी जो फेसेस हैं, जो फलक हैं, वो सारी फलक ए ए माप की होती है, तो एक फलक का एरिया ए स्क्वायर हो गया, तो सभी फलकों का एरिया 6 फलक होती है तो 6 स्क्वायर हो जाता है, तो सिक्स ए स्क्वायर, तो 6 गुणा 6 का स्क्वायर दैट इज 6 गुणा 6 गुणा 6 is equal to 216 centimetre cube is the right answer. So right option is, इसको क्यूब कर ली, एरिया पूछा, माफ करिए, it's area square, that is the answer 2। Clear? हाँ, किसी, हाँ बिल्कुल, जिसकी भुजा 6 होती है वो उसका जो आयतन और क्षेत्रफल 216 ही होगा। हाँ बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल राहुल जी, क्या बात है, राहुल जी ने एकदम करारी बात कही। नमस्कार, आते ही आंसर, फिर नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है। चलो बढ़ते हैं आगे एक और सवाल की तरफ और देखते हैं नया सवाल क्या कहता है आपसे। कुछ आंकड़े दिए गए हैं, आंकड़े 25, 16, 23, 40, 27, 25, 23 तथा 42 का परिसर क्या है? Question from statistics, what is the range of the given data 25, 16, 23, 40, 27, 25, 23 and 42? So find out the range. What is the range? So what will be your right answer? ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है एग्जामिनेशन में। रेंज क्या है? तो रेंज के बारे में आपको पता होना चाहिए। अगर आपको रेंज के बारे में पता है तो आप रेंजर बन जाएंगे और धक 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 गोलियां चलाएंगे और आपके आंसर आ जाएंगे। तो पहले समझो ये क्या है, इसको बोलते हैं स्टैटिस्टिक्स।
ये पार्ट किसका? स्टेटिस्टिक्स का पार्ट है, सांख्यिकी का पार्ट है, स्टेट्स बोलते हैं जिसको शॉर्ट में आप, और स्टेट्स से हर किसी एग्जाम में क्वेश्चन निकलते हैं, इस बात को भी याद रखिएगा। तो समझते हैं, ये जो परिसर है, परिसर का मतलब क्या होता है? रेंज कितनी है। तो रेंज क्या कहलाती है? सबसे बड़ी वाली संख्या और सबसे छोटी वाली संख्या, उन दोनों को घटा दो बस। आ, मेरी क्लास साढ़े आठ बजे होती है रात को, ठीक है ना हर्षिता? ओके, तो आप क्या करें, इनमें सबसे बड़ी वैल्यू ढूंढो कौन सी, आपने कहा सर 42, और सबसे छोटी वैल्यू ढूंढो, आपने कहा 16। तो यानी highest value minus lowest value always be equal to range. उच्चतम मान माइनस निम्नतम मान हमेशा परिसर कहलाता है, ठीक है ना। हाँ, इसमें ही दो बार लिख गया है इसका, कोई बात नहीं है, इसको पांचवा ऑप्शन और कर लो, 26। ओके, तो क्या करें, हाई वैल्यू कितना है, आपने कहा 42, लो वैल्यू कितना है 16, घटाएं दोनों को तो क्या मिला, 42 में से 16 गया तो 26, तो 26 the right answer. Clear है? हाँ बिल्कुल मंतोष, इस तरह के प्रश्न आपको एग्जाम में जरूर मिलेंगे। तो एक और सवाल की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं, one more question for you guys, all of you are ready? Yes, okay great. एक और, चलिए, यदि विक्रय मूल्य को दो गुना कर दिया जाए तो लाभ तीन गुना हो जाता है, तब लाभ प्रतिशत क्या होगा? क्वेश्चन आपके सामने है। यदि विक्रय मूल्य को दुगना कर दिया जाए तो लाभ तीन गुना हो जाता है, इसका लाभ प्रतिशत क्या होगा? देखते हैं जवाब क्या मिलता है, तेजी से करिएगा। चलिए, जब तक मैं पानी पी लेता हूं तब तक आप सवाल को करें, मेरा निकल गया, तब तक आप सवाल करें, तब तक मैं जल पीता हूं। नहीं समझे मंतोष? पीछे वाला सवाल समझ में नहीं आया मंतोष आपको? ये वाला दोबारा समझ लो, मंतोष को समझ नहीं आया, मंतोष जी दोबारा समझो। मैंने कहा अगर मैं आपसे बात करता हूं किस बारे में, आंकड़ों के बारे में, तो रेंज जो होती है, जो परिसर होता है, वो क्या होता है, सबसे बड़ी वैल्यू, आपको जो डेटा गिवन है उसमें सबसे बड़ी वैल्यू कौन सी है वो, माइनस का सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है वो, इन दोनों का डिफरेंस ही आप लोगों को बताता है और ये बताता है कि यही अंतर है। ओके, तो जैसे यहां पर सबसे बड़ी वैल्यू की थी बयालीस, बयालीस में से आपने सोलह घटा दिया तो आपको क्या मिला, छब्बीस। तो छब्बीस जो है इनकी रेंज कहलाएगा। अभी कोई डाउट जल्दी से बताओ और जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो फिर, जिससे कि हम आगे बढ़ें और आपको आगे बढ़कर और फिर दोबारा से हम देखने की कोशिश करें और आपके जवाब हमें मिल जाएं।
ओके, बहुत बढ़िया, आप लोगों के जवाब मिल रहे हैं मुझे, उम्मीद है तेजी से मिलेंगे और काफी अच्छे से मिलेंगे। ओके, वेरी गुड। तो भाई शुरुआत हुई है, बढ़िया। नेक्स्ट, ओके मंतोष क्लियर हो गया। चलो, यदि विक्रय मूल्य को दो गुना कर दिया जाए, यानी सेलिंग प्राइस को डबल कर दिया जाए, तो जो प्रॉफिट है वो तीन गुना हो जाता है, तो लाभ परसेंटेज बता दो कितना हो गया। हाँ, लाइक शेयर जरूर करें। अखिलेश ने कहा सो बहुत अच्छी बात है, क्या बात है। देखो विक्रय मूल्य जो था वो सेलिंग प्राइस था, आपने सेलिंग प्राइस को जो भी था पहले सेलिंग, देखो प्रॉफिट क्या होता है, selling price minus cost price is equal to profit, है ना। उसने क्या काम किया, अगर उसने बात की तो विक्रय मूल्य को डबल कर दिया। भाई सेलिंग प्राइस पहले सपोज करते हैं सौ परसेंट था, ठीक है ना, तो क्या हुआ, उसने कहा उसको डबल कर दिया, दो सौ परसेंट हो गया, तो प्रॉफिट जो है तीन गुना हो गया। इसका मतलब क्या हुआ, यानी आप देखो सौ और पहले दो सौ, तीन सौ, अगर तीन सौ में से मैं दो सौ निकाल दूं तो सौ परसेंट मुझे आसानी से मिल जाएगा। B is the correct answer, बहुत बढ़िया। मंतोष ने भी बी कहा है, अरे अरे क्या बात है, आपने तो धुआं उतार दिया भाई सवालों में, मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है इस तरह से आप जवाब दोगे तो दैट्स वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। सभी ने बताया है हंड्रेड परसेंट, बहुत बढ़िया जवाब। तो ये तो बच्चों का सवाल लगा मुझे, लगा आप होगा नहीं। एक और चलो देख लेते हैं फिर। आ हा हा हा, जल्दी से बताओ गणित की प्रकृति कैसी है। बहुत ही आसान सवाल, एक हजार तोप की सलामी मिलेगी आपको इस सवाल जैसे पेपर में आएगा प्रश्न देने वाले को। सजावटी है, तार्किक है, कठिनता है, सामान्य के लिए नहीं है। जल्दी सी, ठीक है ना, जल्दी से। तो गणित की प्रकृति कैसी है, the nature of mathematics is what kind of nature of mathematics, ये आपको बताना है। और मुझे उम्मीद है कि आप जवाब जरूर देंगे और मुझे उम्मीद है आपका जवाब मुझे अच्छे से मिलेगा। बहुत बढ़िया, तो मुझे मिल रहा है आपका जवाब तेजी के साथ, बहुत ही खूबसूरती के पल आप लोगों के यहां मिलते हुए मुझे, दैट्स वेरी नाइस। सबको पता है दैट इज तार्किक, गणित की प्रकृति तार्किक है। The nature of mathematics always be logical, क्योंकि गणित को बच्चों को पढ़ने के लिए भेजा जाता है, बच्चा गणित पढ़ने जाता है वो लॉजिकल थिंकिंग को जनरेट करने के लिए, उसकी लॉजिकल थिंकिंग को अपग्रेड करने के लिए उसको वहां भेजा जाता है, है ना। ओके, निम्न में से कौन सा केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है? ये बहुत अच्छा प्रश्न एक और मिला है, इसको बोलते हैं अंग्रेजी में central tendency. Which of the following is not a measures of central tendency? कौन सा सेंट्रल टेंडेंसी की माप में नहीं आता? क्वेश्चन आपके सामने है और मुझे उम्मीद है कि आपका जवाब मुझे बड़ा अच्छे से मिलेगा। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो you can share your views.
माध्य, माध्यिका, बहुलक और परास, मैं बोलता हूं इसको, इसको बोलते हैं मीन, इसको बोलते हैं मीडियन, इसको बोलते हैं मोड, इसको बोलते हैं रेंज। रेंज मैंने अभी बताया था आपको। तो देखते हैं आपका जवाब हमें किस उन्नति तक लेकर जाता है और क्या सवाल बताते हैं आप। बढ़िया से जवाब मिल रहे हैं मुझे, और मुझे उम्मीद है कि आपके जवाब ऐसे ही लगातार चलते चलें और हम बढ़ते चलें। बहुत बढ़िया। तो यहां पर आपका जवाब धीरे धीरे बढ़ने लगा है और हमारा आंसर भी आपकी तरफ आने लगा है। पास वो आने लगे जरा जरा। रेंज बहुत बढ़िया। तो यहां पर आपने कहा रेंज हो सकता है सर, चलो बहुत अच्छी बात है, आपने रेंज के बारे में बात की है तो रेंज भी हो सकता है। लेट्स सी, देख लेते हैं जैसा आपको उचित, उचित लगे, हम तो आपके साथ ही हैं। ओके डी, देखो माध्य, माध्यिका और बहुलक, ये central tendency, measure of central tendency, it means average. आप एवरेज फाइंड आउट करने की बात करते हैं। जब आप एवरेज फाइंड आउट की बात करते हैं तो केंद्रीय प्रवृत्ति की माप उसको बोला जाता है। तो केंद्रीय प्रवृत्ति की मापों में क्या नहीं आता? देखो central tendency it means average. तो जब आप किसी भी एवरेज की बात करेंगे, औसत की बात करेंगे, वो सब केंद्रीय प्रवृत्ति के मापों में आएगा। माध्य भी एक एवरेज है, माध्यिका भी एक एवरेज है, बहुलक भी एवरेज है। मीन, मोड, मीडियन तीनों ही एवरेज में आते हैं। अब आप सोच रहे हो सर जी मजाक कर रहे हो आप, ऐसे कैसे हो जाएगा? केवल एवरेज तो ये होता है मीन जिसको आप बोलते हैं, लेकिन याद रखना मीडियन भी एवरेज होता है और मोड भी एवरेज होता है। किस किस का एवरेज होते हैं बता देता हूं। माध्य जो बोलते हैं, जिसको आप मीन बोलते हैं, ये संख्याओं का एवरेज होता है। मीडियन की अगर हम बात करते हैं, ये एवरेज होता है किसका? नंबर ऑफ टर्म्स का, not values. Number of terms का, वैल्यूज का नहीं होता, ये नंबर ऑफ टर्म्स का होता है। और मोड क्या होता है? That is frequency, highest repeated frequency, highest repeated value, उसको आप बोलते हैं मोड। तो ये तीनों होते हैं क्या? और जो ये परास है ये आता है डेविएशन में, मेजर्स ऑफ डेविएशन, विचलन जिसको आप बोलते हैं। तो राइट ऑप्शन था परास, इन केंद्रीय प्रवृत्ति के मापों में नहीं आता। जितने भी मीन, मोड, मीडियन से जुड़ी चीजें वो सब इसमें आती हैं, बाकी नहीं आती हैं। एक और सवाल, चलो क्वेश्चन है, एबीसी का अंतः केंद्र ओ है, एंगल बी एबीसी बराबर 60 और एंगल एसीबी बराबर 50 हो, तो एंगल बीओसी का मान आपको बताना है। तो मैं चाहूंगा आपका जवाब मुझे मिले और मुझे समझ में आ रहा है, सॉरी माफ कीजिएगा। तो मुझे उम्मीद है आपका जवाब मुझे मिलेगा तेजी के साथ। और क्या जवाब देंगे? एबीसी का अंतः केंद्र ओ है। अब एक ट्रायंगल यहां पर दे दिया है, यानी ये क्या हो गया, एक ट्रायंगल है।
ये वाला, ठीक है। उसने कहा इसका केंद्रक ओ है, ये ओ लिखा है, केंद्रक तो सभी जानते होंगे ना, चलो बाद में बताऊंगा, चित्र में बना ही रहा हूं। सी आपने कहा 70 डिग्री, अरे क्या बात है, एबीसी 60 डिग्री है और एसीबी 50 डिग्री है। अच्छा, तो आपने टोटल 180 कर दिया, इसलिए बताया आपने, क्या बात है। बहुत तेजी से मुझे आंसर मिला है कि आपने कहा है सर इसलिए बताया हमने तो क्योंकि यहां पर हम देख पा रहे हैं ये वैल्यू जो दे रहा है हमें <clears throat> इस तरह से दे रहा है, है ना, तो थोड़ा सा गड़बड़ घोटाला लग रहा है मुझे आपके सवाल में। तो देखते हैं आखिर क्यों ऐसा आप जवाब दिए और क्यों ऐसा सवाल आपका आंसर आया। Let's see, देख लेते हैं भाई, क्योंकि ऐसा सवाल आपका जवाब मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप इस तरह का सवाल का आंसर इस तरह से देंगे। तेजी के साथ आपका जवाब मुझे मिल रहा है और मैं देख रहा हूं कि आपका जवाब तेजी से आना जरूरी है। ओके, बढ़िया, सबने सी कहा है, तो पहले समझ लो सवाल। अच्छा, मुझे कौन कौन बता सकता है आप में से, कमेंट करके बताइएगा ये केंद्रक क्या होता है। अगर मैं केंद्रक की बात करता हूं, ये केंद्रक का मीनिंग क्या है, कोई मुझे बता सकता है कि केंद्रक का मीनिंग क्या है, क्या होता है केंद्रक? किसी को भी पता हो तो आप हमें बता सकते हैं, आपका आंसर के स्वागत है। केंद्रक कोई जानता केंद्रक क्या होता है? किसी को भी पता हो व्हाट इज द केंद्रक, और केंद्रक को क्या बोलते हैं? इन सेंटर, इन सेंटर, केंद्रक और सेंटर और सेंट्रोइड, केंद्रक और अंतः केंद्र दोनों अलग अलग होते हैं, शायद आप जानते होंगे। केंद्रक और अंतः केंद्र दोनों अलग अलग होते हैं, होते कि नहीं होते हैं? तो मेरा क्वेश्चन बहुत सिंपल सा आप लोगों से है कि जो इन सेंटर होता है वो क्या होता है, जल्दी बताना कौन कौन है। मैं कमेंट सेक्शन देखता हूं क्या मिलता है मुझे आपका जवाब। कोई सब शांति है, माध्यिकाओं को मिलाने वाला पॉइंट, बहुत बढ़िया जवाब मुझे मिला है। पहला आंसर मिला है कि अगर हम केंद्र की बात करते हैं, अंतः केंद्र की बात करते हैं, तो आपने कहा माध्यिकाओं को, लेकिन आपको बता दें अखिलेश, माध्यिकाओं को मिलाने वाला पॉइंट केंद्रक होता है, अंतः केंद्र नहीं होता। अगर हम माध्यिकाओं की बात करते हैं, मीडियन की बात करते हैं, जहां तीनों माध्यिकाएं काटें वह त्रिभुज का केंद्रक होता है, ना कि अंतः केंद्र। अंतः केंद्र याद रखिएगा, यहां पे से कोण लिखे थे, बाबर हिंट दिया था मैंने, कोण लिखे हैं। तो अंतः केंद्र का मतलब होता है त्रिभुज के कोणों के अर्धक, यानी अगर ये कोण फॉर एग्जांपल एबीसी था ना, एबीसी, ओके, ये ए है, ये बी है और ये सी है, एबीसी, उसने कहा इसका अंतः केंद्र क्या है, ओ है, तो मतलब एबीसी कितना है, यह 60 डिग्री। दूसरा कितना है, उसने कहा एसीबी कितना, 50 डिग्री। तो इन कोणों के अर्धक की बात हो रही है, यानी ये जो कोण यहां मिलेगा इस कोण को आधा करके जाएगा ये वैल्यू यहां पर ऐसे। अरे कहां चला गया, मैं तो डायग्राम ही चला गया यार, चलो यहां बना देते हैं, कहां चले गए सारे डायग्राम।
सपोज ये ए है, ये बी है और ये सी है। उसने कहा ए बी, ओहो सवाल ही चेंज हो गया मेरा, तो ये था, हाँ तो ये 50 है, तो ये जो यहां से मिल जाएगी ना, ये इसका अर्धक होगी, यानी ये 25 25 में तोड़ेगी इसको, ठीक है। जब ये लाइन ऐसी आएगी तो ये इसको कितने में तोड़ेगी, ये इसको 30 30 में तोड़ेगी। बात समझ में आ रही है? ये 25 है, ये 30 है, समझ में आ रही है बात? यस और नो? हाँ, एंगल बाइसेक्टर होता है। और जब ये वाली लाइन यहां से जाएगी तो ये इसको दो कोणों में तोड़ेगी। अब उसने क्या पूछा है आपसे, हमें बीओसी का मान बता दो, तो बीओसी यानी इस वाले कोण का मान आपसे पूछा था, ठीक है ना, ये ओ है तो बीओसी इस वाले कोण का। अब देखो आपको सब कुछ तो पता है, अगर मैं बात करता हूं ये कोण कितने का है, आपने कहा 30 का, ये कोण कितना है 25 का, तो 55 डिग्री के कोण हो गई ये। अगर मैं 55 की बात करता हूं तो इस ट्रायंगल में ये वाला कोण कितने का बनेगा, मैं व्हाइट से कलर कर देता हूं इसको ऐसे, इस वाले एंगल की बात हो रही है, दिख रहा है ना आप सबको, दोबारा से समझो बता देना। ये 25 का है, ये 60 का है, इस वाले को पूछ रहे हैं, कोई प्रॉब्लम? तो राइट आंसर क्या होना चाहिए, 125। जब यहां कोण दिए तो समझ लेना अंतः केंद्र कोणों के अर्धक को बोलते हैं। बात समझ में आ गई सब लोगों को, यस के नो, हाँ के ना, क्लियर है सभी लोगों को? आप किधर से भी निकालें एबीसी को मानने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कहीं भी मानो। लेकिन जब ये 30, सॉरी ये 30 डिग्री का, ये 30 का है, ये 25 का है, इन दोनों को जोड़ो तो इस वाले कोण 180 से घटा दिया, तो 180 माइनस का 55, that is 125। तो right option what will be 125। हम जनरली 70 आंसर कर सकते हैं कि हम जोड़ देंगे तीनों कोणों को आंसर मिल जाएगा, ऐसा नहीं होगा। क्लियर है बात समझ में आ गई सब लोगों को, यस के नो? जल्दी से, ओके क्लियर है सबका, बहुत बढ़िया। ये लाइक वाइक करते रहो, लाइक वाइक में कंजूसी नहीं चाहिए। एक और सवाल, चलो, एक वृत्त की जीवा की लंबाई वृत्त की त्रिज्या के बराबर है, नहीं वृत्त की जो जीवा है इसको कोड बोलते हैं, इंग्लिश में बाद में बोलूंगा। इस जीवा द्वारा वृत्त के दीर्घखंड में बनाया जाने वाला कोण कौन सा है? क्वेश्चन क्या है? The length of a chord of a circle is equal to the radius of the circle. The angle formed by this chord in the long segments of the circle is what? देखते हैं साहब आपका जवाब क्या मिलता है। बहुत आसान सवाल है, आप कहेंगे तो इसको मैं ड्रॉ कर देता हूं, अगर आपको मैं ड्रॉ कर दूंगा तो क्वेश्चन को आप चुटकी में निकाल देंगे। तो देखते हैं आपका जवाब, इंतजार है मुझे आपके जवाब का। और जवाब क्या मिलता है देखिएगा। एक वृत्त की जीवा की लंबाई वृत्त की त्रिज्या के बराबर है, कोई बात नहीं है, ये हमारा वृत्त हो गया, ओके, उसने कहा वृत्त की जीवा की लंबाई। अब जीवा ये कोड हो गई, कोड, इसको बोलते हैं कोड, ये कोड है। इसकी जो लेंथ है ना वो किसके बराबर है, जो वृत्त की, जो सर्कल की रेडियस है। फॉर एग्जांपल ये यहां पर है तो इसकी लंबाई बराबर है, तो ये भी रेडियस है, दोनों बराबर है, तो ये भी तो रेडियस हुई, ये भी रेडियस है। अब ये सब बराबर तो है, यानी ये भी अगर ये पांच की, ये भी पांच की, ये भी पांच की, यानी ये सभी ए ए हैं, सारी वैल्यूज बराबर हैं। बात समझ में आ रही है? एक वृत्त की बात हो रही थी, वृत्त के अंदर आपने देखा तो यहां पर आप क्या देखते हैं, यहां पर वैल्यू आपके सामने आ गई, यानी A A A. Is it clear ना आपको प्रॉब्लम? भाई ये रेडियस है, ये कोड है, तीनों बराबर हैं। जब तीनों लाइन बराबर हैं और एक ट्रायंगल का निर्माण हो रहा है तो वो ट्रायंगल कैसा होगा? हाँ जी, जब तीनों भुजाएं बराबर हैं किसी सर्कल के अंदर, तो सर्कल के अंदर तीनों भुजाएं बराबर हैं तो जो आपके सामने ट्रायंगल का जन्म होगा वो कैसा होगा? आप कहेंगे सर ये तो इक्विलेटरल होगा, समबाहु त्रिभुज होगा, है ना? ये समबाहु हो गया ना, समबाहु तो बोलते हैं इसको, इक्विलेटरल, सब भुजाएं बराबर। और समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने का होता है? बराबर होते हैं, यानी 60 डिग्री। तो इसका प्रत्येक कोण कितने का है? 60, 60, 60। सही बात समझ में आ गई। उसने कहा इसका दीर्घखंड में, अब दीर्घखंड क्या है, दीर्घखंड भी बना देते हैं, that is the long segment, that is this one, इस वाले की वैल्यू। और आप तो सभी जानते हैं, अगर किसी, ये परिवर्त बोलते हैं, अगर किसी भी बिंदु के अंदर, किसी भी बिंदु के अंदर अगर ये कोण 60 का, तो ये क्या होता है, ये इसका आधा होता है, ये इसका डबल होता है 30 डिग्री। तो राइट ऑप्शन इज बराबर नहीं होते ये। दीर्घखंड में बना हुआ कोण हमेशा इस वाले केंद्र पर बने कोण का आधा होता है। अगर ये 30 का तो 60 का, ये 60 का तो 120 का नीचे वाला होगा। इज इट क्लियर? तो आपको इन सभी प्रॉपर्टीज के बारे में जानना होगा, ये प्रॉपर्टीज आपको पढ़नी होंगी, then you can only solve these types of question. अभी समझ में आया? तो राइट ऑप्शन एक था। तो यानी अगर मैं आपसे बात करूं ज्योमेट्री की, थोड़े से आपको और ज्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है, you have to do the particular task again and again. समझ में आया? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? आगे बढ़े, एक और सवाल लेते हैं। क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, अगर आप चाहेंगे तो you will get good marks and you will get good knowledge, no issue. एक और सवाल, चलिए ये रहा। दो संख्याओं का योग 132 है तथा उनका लेस है 360 है, वो संख्याएं क्रमशः हैं। The sum of the two numbers is 132 and their LCM is 360. Those numbers are respectively. वो कौन कौन से नंबर हैं? क्वेश्चन आपके सामने है, चाहूंगा जवाब मिले।
क्वेश्चन आपके सामने लिखा है और मैं अपना कलर चेंज करता हूं पेन का और चाहूंगा आप लोगों का जवाब एकदम सही सलामत हो। सो, क्या हैं आप लोगों के चुनाव? जाते समय कमेंट जरूर करके जाएं, कमेंट में जरूर बताएं कि आपको आंसर कैसे लगे, क्वेश्चन कैसे लगे, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। ये तो लाइव चैट चल रहा है, इसके बाद भी कमेंट करके जरूर बताया करें। हमें बड़ा अच्छा लगता है जब आपके कमेंट्स हमें मिलते हैं कि भाई कैसे, उनके हम रिप्लाई जरूर करेंगे अगर आप हमें कमेंट्स करते हैं तो आप उनको हम रूबरू होते, कनेक्ट होते हैं आप लोगों से। तो चलो समझते हैं। बी ऑप्शन मिला है मुझे, meditation music RJ B. Okay, देखो मुझे लगता है नाम सही रखा उन्होंने, मेडिटेशन की और सवाल को पकड़ लिया मेडिटेशन के थ्रू। कैसे समझना, निशु ने भी कहा। देखो कुछ को दो तरीके से करते हैं, ये तो मैं इसको प्रॉपर्टी से समझाऊंगा, पहले मैं आपको एडवांस में बताता हूं, ऐसे चुटकी वाला कैसे। उसने पहली लाइन लिखी, दो संख्याओं का योग 132 है, तो सबसे पहले आप चेक करो दो संख्या लिखी, दोनों को जोड़ के 132 कितनी बन रही है। आपने कहा ओके देख लेते हैं, इसको जोड़ा तो सात छह तेरह एक सौ चौंतीस, ये तो नहीं बनी, ऑप्शन आउट हो गया। साठ बहत्तर एक सौ बत्तीस ये बन गई एक तो, बहत्तर और सत्तर सेवेंटी टू वन फोर्टी टू ये भी नहीं बनी, एक सौ अड़तीस ये भी नहीं बनी। सवाल का तो बाजा बज गया, सवाल का तो बाजा बज गया, कुछ भी नहीं करना पड़ा। दो संख्याओं को जोड़ने पर सिर्फ 132 इसी में आ रहा, तो यही ऑप्शन है। कितना आसान सवाल था, ऐसे कर सकते हैं, पहले ही आगे जाने की जरूरत ही नहीं पड़ी। हालांकि इसको अगर आप बेसिक तरीके से करेंगे तो कैसे करेंगे, संख्याओं का योग 132 है और 360 उनका एलसीएम, तो याद रखना संख्याओं के योग और उनके एलसीएम का एचसीएफ क्या होता है, योग व एलसीएम, इन दोनों का एचसीएफ सेम होता है किसके, संख्याओं के एचसीएफ के। इस तरह से सवाल होगा, ये प्रॉपर्टी लगेगी, इसको याद कर लेना। दोनों संख्याओं का योग और एलसीएम का जो एचसीएफ आता है वो दोनों संख्याओं का एचसीएफ होता है। तो आप इसको सॉल्व कर, लेकिन मैं वहां तक पहुंचेंगे नहीं क्योंकि हमारा सवाल हमें तो स्मार्ट वे सीखने हैं बहुत सारे, और इसको डिटेल में बेसिक वे में समझाएंगे जब इसका नंबर आएगा। Right option, option number two. एक और सवाल, किसी संख्या के वर्ग का तीन बटा पांच भाग एक सौ छब्बीस पॉइंट एक पांच है, तो वो संख्या बताओ। क्वेश्चन है the three by five of the square of a number is one twenty six point one five, state that number, what is that number. Question आपके सामने है और ये लाइक शेयर का सिलसिला जा-, जारी रहेगा और जल्दी से शेयर वेयर करते रहो, सेशन को आगे भी बढ़ाते रहो दोस्तों, तभी तो मजा आएगा आपको पढ़ने में और हमें पढ़ाने में। तो देखते हैं सवाल कितना आसान और कूल कूल था। देखते हैं, उसने कहा कोई संख्या का वर्ग, चलो हमने मानी वो संख्या ए है, ए स्क्वायर का वर्ग हो गया का तीन बटा पांच, ओके थ्री बाय फाइव।
कितना? एक सौ छब्बीस दशमलव एक पांच है। तो अगर मैं आपसे बोलूं ए स्क्वायर क्या हो जाएगा, आपने कहा सर एक सौ छब्बीस दशमलव एक पांच मल्टीप्लाई बाई पांच बटा तीन, तीन से इसको काट दे, पांच और एक छह और छह बारह तीन पंद्रह, तीन चौके बारह, तीन दूनी छह, तीन पंजे पंद्रह, पांच से डिवाइड पांच पंजे पच्चीस, पांच दूनी दस, पांच चौके बीस और एक इक्कीस, दो अंक बाद दशमलव, ये इसका टोटल आया। यानी A square is equal to ये है। हमें तो ए निकालना है, हमें तो ए निकालना है ना, तो हम ए कैसे निकालें? A is equal to what? आपने कहा दो सौ दस दशमलव दो पांच का आपने वर्गमूल निकाल दिया। हालांकि आप इसको ऐसे कर सकते हैं कि भाई यहां पर लिखा है ना, आप इसको कर सकते हैं कि अगर दशमलव हटाएंगे तो दो जीरो बढ़ाएंगे, तो इसका मतलब क्या हुआ, दो एक जीरो दो पांच बटा सौ का वर्गमूल। आप इसको कह सकते हैं, इसका तो दस आया, ऊपर वाले का क्या आया, दो हजार सॉरी इक्कीस हजार पच्चीस का वर्गमूल किस किस को पता है आप में से? कौन मुझे बता सकता है इक्कीस हजार पच्चीस का वर्गमूल? बड़ा आसान है, आसानी से कर सकते हैं। अगर इक्कीस सौ पच्चीस का वर्गमूल अगर मैं आपसे पूछूं तो you can easily done. और शायद आपको पांच का नियम पता भी होगा, मेरे हिसाब से तो आपको पता होगा, यस के नो, पत्ता पक्का पता है ना? बहुत बढ़िया, चलो बताता हूं अभी। That is एक सौ पैंतालीस। देखो मैं बता देता हूं, अगर मैं बात करता हूं एक सौ पैंतालीस का स्क्वायर, पहले स्क्वायर समझ लो, तो कैसे करते हैं देखते रहना। पांच है ना लास्ट में, तो पांच पंजे पच्चीस तो ये पूरे हो गए। चौदह से आगे क्या आता है, एक पंद्रह, चौदह से आगे इसकी गुणा कर दो, पंद्रह चौके साठ, पंद्रह कम पंद्रह और छह इक्कीस, तो ये ये बन गया ऐसे। अगर इसको अपोजिट करना होता है तो हम लास्ट के दो नंबर लेते हैं, पांच, और ये देखते हैं किन दो कॉन्जुगेटिव नंबर्स का मल्टीप्लाई है, तो आपने कहा चौदह गुणा पंद्रह, तो इसमें से छोटी संख्या ले लेते हैं, तो चौदह एक सौ पैंतालीस ऐसे बनता है। पांच के स्क्वायर में आप आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो राइट ऑप्शन क्या हुआ, एक सौ पैंतालीस बटा दस, डिवाइड कर दे तो fourteen point five is the right answer, that is option number C is the correct answer. Clear है भाई, समझ में आया? तो ऐसे सवालों को घबराने का नहीं, डरने का नहीं, एकदम मजबूती से अड़ने का और कहने का कि भाई तुझे तो हम करके मानेंगे। हाँ चलो क्वेश्चन है, एक भिन्न के अंश तथा हर दोनों में एक जोड़ने पर भिन्न एक बटा चार हो जाती है। यदि अंश तथा हर दोनों में दो जोड़ा जाए तो भिन्न एक बटा तीन हो जाती है। भिन्न के अंश और हर का योग क्या है? क्वेश्चन क्या है? तो question is adding one to the both numerator and denominator of a fraction becomes one by four. If two is added, the both the numerator and denominator, it becomes one by three. Find the fraction of the Sum of denominator and numerator. Thank you Poonam ji, बात समझ में आ गई। चलो देख लेते हैं क्या प्रॉब्लम है। एक भिन्न के अंश और हर, मैंने माना भिन्न हो गई एक्स अपॉन वाई। चलो आपके अकॉर्डिंग चलते हैं। यहां से हमने माना भिन्न है भाई इसकी एक्स अपॉन वाई। उसने कहा इनमें दोनों में जोड़ दो एक मेरे भाई, और उत्तर आ गया एक बटा चार, कोई प्रॉब्लम नहीं। उसने बोला दूसरे में देखो दो जोड़ा जाए तो भिन्न इतनी हो गई, तो भाई एक्स अपॉन वाई में अब आपने दो जोड़ दिया दोनों तरफ, तो भिन्न कितना हो गया, आपने कहा एक बटा तीन। तो इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर लें यहां से, तो आपको कुछ भिन्न मिलेंगी। कैसे मिलेंगी देखो, चार एक्स प्लस चार is equal to Y plus one, ये क्या बना three x plus six is equal to Y plus two. अब इसको इधर ले आते हैं, मैंने क्या देखा, इसको मैं इधर लाया तो क्या हुआ, that is four x minus y is equal to one minus का फोर, तो फोर एक्स माइनस का y is equal to minus three, equation number one. इसको हमने बंद कर दिया है व्हाइट कलर में, हमें याद रहेगा, हमें इसको सॉल्व करना है। अकॉर्डिंग टू सेकंड कंडीशन क्या है, इसको देख लेते हैं। क्वेश्चन सेकंड क्या है, इक्वेशन थ्री एक्स माइनस वाई, छह को उधर भेजा इज इक्वल टू क्या होगा, माइनस का चार, इक्वेशन नंबर सेकंड। ये इक्वेशन नंबर टू हो गई। अब इन दोनों को सॉल्व करना था, अगर मैं इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दूं तो क्या होगा भाई, ये माइनस, ये प्लस, ये भी प्लस, ये कुछ तो करना ही नहीं है, नीचे वाले को करते हैं ऊपर वाले को क्यों करें, फिर आपको कंफ्यूजन होगा, तो इसको नहीं करते नीचे वाले को करते हैं, नहीं तो आप दिक्कत करोगे। ओके, तो क्या किया, इसको घटाया, दोनों को सब्ट्रैक्ट किया, तो ये माइनस बन गया, ये प्लस बन गया और ये भी प्लस बन गया। अब y से y कट गया, ये क्या बना, एक बराबर प्लस का चार माइनस का तीन, तो x बराबर एक, तो y बराबर सात। दोनों को जोड़ें, एक बटा सात बराबर आठ, राइट आंसर इज एट। बहुत बढ़िया, तो सभी लोगों ने बहुत अच्छे से आंसर दिए। तो जैसा क्वेश्चन बोलता जाए हमें बस वैसे ही करना है। ओके, तो आज का सेशन मुझे लगता है आपको पसंद जरूर आया होगा। अगर पसंद आया है तो दोस्तों लाइक शेयर करने में कंजूसी मत करना, और फिर मुलाकात करना इसी समय चार बजे मुझसे नेक्स्ट क्लास में। उम्मीद करता हूं आप सभी को यह सेशन जबरदस्त तरीके से समझ में आया होगा। Okay, all the best and have a good day, good luck and don't forget to subscribe our channel.